तो दोस्तों आज है तीस जून दो हज़ार बाईस और आज मैं लेके हूँ आपके लिए KBC Global Ltd का कंप्लीट शेयर एनालाइज। और इस कंपनी के ऊपर खासकर वीडियो बनाने के लिए हमें लालू जी ने कमेंट किया था। सो अगर आपका भी कोई क्वेरीज है तो प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ताकि हम आपके लिए भी अलग से वीडियो बना सकें। और अगर दोस्तों आप इस कंपनी के बारे में कंप्लीट जानकारी हासिल करना चाहते हैं तो बिना स्किप किए हुए आप इस वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखते रहिए। ये वीडियो आपके लिए भी बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। इस video में दोस्तों सबसे पहले हम इस कंपनी का फंडामेंटल को जानेंगे, बारीकी से हर एक चीज़ को, और चार्ट पैटर्न को एनालाइज करके मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको इस वक्त इस कंपनी पर निवेश करना चाहिए कि नहीं। दोस्तों वीडियो की शुरुआत में हम इस कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट पर भी एक नजर डालेंगे इस video में। और अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पर मैंने लिंक दे दिया है, जिसे आप ग्रो जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में फ्री में अपना ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे दिए गए लिंक को यूज़ करके अगर आप ग्रो में अकाउंट ओपन करते हैं तो जैसे ही आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा आपको हंड्रेड रुपीज़ का बोनस मिलेगा ग्रो की तरफ से, जिसका आप चाहे तो शेयर भी बाय कर सकते हैं, चाहे तो उसे अपने बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफर कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। मैं आपको सबसे पहले इस कंपनी के ऊपर जो एक न्यूज़ आया हुआ है वो आपको एक नज़र दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको लेके आ चुका हूँ बीएसई के वेबसाइट पे। यहाँ पे आप देख सकते हो इस कंपनी का जो यहाँ पे है एएसएम लिस्ट पे स्टेज नंबर वन पे चल रहा है, ठीक है, एक नंबर स्टेज पे चल रहा है, एएसएम लिस्ट पे आ चुका है। ये एक छोटा सा अपडेट था इस कंपनी को लेके जो आपको मैं बताया हूँ। तो चलिए मैं अभी आपको इस कंपनी का पहले फंडामेंटल को समझाता हूँ, तो लेके चलता हूँ आपको स्क्रीनर डॉट इन पे। तो मैं आपको लेके आ चुका हूँ स्क्रीनर डॉट इन पे। आपको शॉर्टकट में बता दूँ, ये कंपनी प्रॉपर्टी बिजनेस पे, पे काम करता है और ये कंस्ट्रक्शन पे भी काम करता है। इस कंपनी का टोटल आप मार्केट कैप देख सकते हो दो सौ तेरह करोड़ का कंपनी का मार्केट कैप है। इस वक्त करंट शेयर प्राइस तीन रुपया चालीस पैसे पे आ चुका है। हाईएस्ट बनाया था कुछ दिन पहले लगभग चौबीस रुपये के आसपास। और अगर लोएस्ट प्राइस देखा जाए तो इस साल में इस कंपनी का लोएस्ट प्राइस रहा तीन रुपया चार पैसा। कंपनी का प्राइस अर्निंग रेशियो इस वक्त ठीक ठाक है। कंपनी का बुक वैल्यू देखेंगे तो यहाँ पे आपको दो रुपया सत्ताईस पैसा नजर आएगा। ये कंपनी आपको थोड़ा बहुत डिविडेंड भी देता है लॉन्ग टर्म के लिए, लेकिन थोड़ा बहुत देता है, बहुत ज़्यादा नहीं है। रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड का नंबर्स ठीक ठाक है, यहाँ पे तेरह पर साढ़े सत्रह परसेंट के आसपास है। और रिटर्न ऑन इक्विटी का नंबर्स देखेंगे तो लगभग ये साढ़े तेरह परसेंट के आसपास है। तो एक ठीक ठाक नंबर है, बहुत अच्छा नहीं है, लेकिन फेस वैल्यू देखेंगे कंपनी का एक रुपये का। तो थोड़ा सा और स्क्रॉल डाउन करके मैं आपको इंपॉर्टेंट चीज़ें बता देता हूँ जो आपको ज़रूरी है। तो सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना है कि इस कंपनी का जो प्रोमोटर्स है उसने मार्च के क्वार्टर में अपना प्रोमोटर्स का होल्डिंग्स घटाया है लगभग साढ़े सात परसेंट के आसपास। प्रोमोटर्स का होल्डिंग घटाने से दोस्तों शेयर का प्राइस डेफिनेटली नीचे आता है अच्छे अच्छे कंपनी का, तो फिर ये तो एक पेनी स्टॉक से इसका भी प्राइस नीचे आएगा, आने वाले दिनों में और भी नीचे आने की संभावना है। रही बात अगर कंपनी का आप बीते पाँच सालों के मुकाबले में सेल्स ग्रोथ देखेंगे तो लगभग एक परसेंट के आसपास घट चुका है और इस वक्त इस कंपनी का प्रोमोटर्स का होल्डिंग बचा लगभग छब्बीस परसेंट का, ठीक है। रिटर्न ऑन इक्विटी पे अगर देखेंगे तो बीते तीन सालों के मुकाबले में रिटर्न ऑन इक्विटी पे दिया है लगभग चौदह परसेंट के आसपास, तो ठीक ठाक है। मैं आपको डिविडेंड के मामले में बताया था ये कंपनी थोड़ा बहुत डिविडेंड देता है। तो थोड़ा सा और स्क्रॉल डाउन करके इस कंपनी का हम लोग नंबर्स देख लेते हैं एक बार स्टैंड अलोन।
तो यहाँ पे आप देख सकते हो मार्च के क्वार्टर में कंपनी का एक्सपेंस हुआ है लगभग 14.59 करोड़ और कंपनी का सेल हुआ है 21.13 करोड़। ऑपरेटिंग प्रॉफिट में रहा कंपनी 6.54 करोड़। आपको ध्यान रखना है 2021 में कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ ज़्यादा था, ऑपरेटिंग प्रॉफिट में कंपनी 2021 के मार्च के दिसंबर के क्वार्टर में, ठीक है। यहाँ पे प्रॉफिट बिफोर टैक्स देखेंगे तो यहाँ पे 2021 के मुकाबले में बहुत कम हो चुका है, 3.12 करोड़ का कंपनी का प्रॉफिट बिफोर टैक्स में प्रॉफिट हुआ है। और यहाँ पे मार्च के क्वार्टर में कंपनी का प्रॉफिट हुआ है 2.26 करोड़ का, जबकि यहाँ पे आप देख सकते हो 2020 में साढ़े चार करोड़ का था, लगभग साढ़े चार करोड़ के आसपास 2021 में भी था। धीरे धीरे कंपनी का जो प्रॉफिट है वो घट रहा है, आपको नज़र रखना है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। कंपनी का अगर प्रॉफिट ही घट रहा है तो आपको ये कंपनी कहाँ से प्रॉफिट दिला पाएगा, इसे अपने दिमाग में रखिए और इसके बारे में दोस्तों सोचिए। यहाँ पे ईयर ऑन ईयर भी देखेंगे कंपनी का अगर एक्सपेंस, तो यहाँ पे 73 करोड़ का एक्सपेंस हो चुका है इस साल में और 102 करोड़ का कंपनी का सेल हुआ है। ईयर ऑन ईयर देख सकते हैं आप यहाँ पे 2019 में 105 करोड़ था, 2020 में 114 करोड़ हो गया, 2021 में 121 करोड़, फाइनली यहाँ पे 102 करोड़ पे कंपनी अटक चुका है आके। तो इसका डेफिनेटली प्रॉफिट घट रहा है, सेल्स घट रहा है, हर चीज़ घट रहा है कंपनी का। यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट में कंपनी रहा 29 करोड़ का और यहाँ पे प्रॉफिट बिफोर टैक्स में तो कंपनी रहा 24 करोड़ का। और इस साल में कंपनी का नेट प्रॉफिट हुआ 17 करोड़ का, जबकि 2020 में देखें, 2021 में देखेंगे तो दो, 20 करोड़ का सेल था, प्रॉफिट था, यहाँ पे देख सकते हो 17 करोड़ पे आ चुका है। तो थोड़ा सा और स्क्रॉल डाउन करके बैलेंस शीट दिखा देता हूँ। बैलेंस शीट आपको ठीक ठाक नजर आएगा। यहाँ पे लाइबिलिटीज़ देख सकते हो, लाइबिलिटीज़ में थोड़ा सा इजाफा किया है। 314 करोड़ रुपया था 2021 में, यहाँ पे 2022 में 327 करोड़ हो चुका है। कंपनी का इस वक्त एसेट हो चुका है 327 करोड़ का। मैं आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके एक बार आपको इस कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न दिखाना चाहता हूँ। एक अच्छी बात यह है इस कंपनी को लेके कि यहाँ पे आप भरोसा कर सकते हो थोड़ा बहुत, क्योंकि एफ I S का निवेश बहुत ही मजबूत है। 21% से ज़्यादा फॉरेन इन्वेस्टर का इस कंपनी पे निवेश है। लगभग 26% के आसपास इस कंपनी में जो है प्रोमोटर्स का होल्डिंग है और यहाँ पे डोमेस्टिक इन्वेस्टर फिलहाल एग्जिट हो चुका है इस कंपनी में। मार्च के क्वार्टर के बाद अब एग्जिट हो चुका है। 53% के आसपास इसमें पब्लिक का होल्डिंग है। तो धीरे धीरे क्या हो रहा है दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं प्रोमोटर्स अपना होल्डिंग थोड़ा सा एफ I को बेच रहा है और थोड़ा सा पब्लिक को बेच रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिए, प्रोमोटर्स अपना होल्डिंग्स इस कंपनी में घटा रहा है। तो चलिए मैं आपको लेके चलता हूँ, अभी आपको इस कंपनी का चार्ट पैटर्न थोड़ा सा समझाता हूँ। तो दोस्तों चार्ट पैटर्न पे कुछ खास नज़र नहीं आएगा। आप देखेंगे यहाँ पे आज के दिन ये शेयर आपको पाँच परसेंट के आसपास नेगेटिव रिटर्न दिया है। अगर आप वीकली चार्ट पैटर्न देखा, देखेंगे इस कंपनी का तो इस हफ्ते में ये इस कंपनी एक मतलब अपर सर्किट में जाने की कोशिश किया था, बट यहाँ पे फिर से कंसोलिडेट पे आ गया है। कंसोलिडेट पे नहीं बोल सकते, ये साइडवेज बिजनेस कर रहा है, एक बार लोअर सर्किट पे चल रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हो इस महीने में इस कंपनी का जो शेयर है लगभग तीस परसेंट से ज़्यादा नेगेटिव रिटर्न दे चुका है। एक महीना पहले इसका शेयर प्राइस पाँच रुपये का हुआ करता था, ठीक है, पाँच का शेयर आज लगभग साढ़े तीन पे आ चुका है। तो क्या भरोसा ये आने वाले दिनों में और भी सस्ता नहीं होगा, क्योंकि जो शेयर सस्ता हो रहा है, आपको ध्यान रखना है, जो शेयर सस्ता हो रहा है वो आने वाले दिनों में और भी सस्ता हो सकता है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। लोअर सर्किट पे जाता शेयर को कभी भी तुरंत बाय नहीं करना है, जब तक उसको एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट नहीं मिलता, जब तक अपर सर्किट में नहीं जाता तब तक आपको बिल्कुल बाय नहीं करना है, नहीं तो आपका पैसा वहाँ पे फंस सकता है। ये चीज़ आप अपने दिमाग में रखिए। मैं आपको इस कंपनी का वन ईयर का चार्ट पैटर्न दिखा देता हूँ। एक साल में अस्सी परसेंट का नेगेटिव रिटर्न दे चुका है, आप यहाँ पे देख सकते हो लगभग। और इसका ज़्यादा रिटर्न कंपनी लिस्टिंग होकर ज़्यादा दिन नहीं हुआ है, दो हज़ार इक्कीस में दिसंबर में हुआ था ये कंपनी सोलह रुपये के आसपास। उसके बाद सोलह का शेयर यहाँ पे गिर के कितना हो चुका है आप देख सकते हो, तीन रुपये चालीस पैसे पे आ चुका है। तो अगर आप इस कंपनी पे निवेश करना चाहते हो तो दोस्तों अपनी तरफ से कंपनी का फंडामेंटल को जरूर समझ लेना, कंपनी को प्रॉपर रिसर्च कर लेना, उसके बाद ही निवेश करना। और मेरी POINT OF VIEW से अगर देखा जाए तो इस वक्त इस कंपनी में निवेश करने का कोई भी चांस नहीं है, ठीक है। फिलहाल इस ऐसे शेयर से दूर रहिए, क्योंकि अभी मार्केट जो है बहुत नीचे आ चुका है और इस वक्त अच्छे अच्छे क्वालिटी का शेयर्स खरीदने का टाइम आ चुका है, ठीक है। जैसे ही मार्केट को एक सपोर्ट मिलता है, यहाँ पे बहुत सारे अच्छे अच्छे शेयर्स का जो प्राइस है वो सस्ता हो चुका है, तो अभी सस्ते में आपको क्वालिटी का शेयर्स, मार्केट लीडर्स का शेयर्स बाय करना है और वहाँ पे आपको डबल मुनाफा कमाना है। इस तरह का शेयर ऊपर भी जाता है, नीचे भी आता है। इनको मार्केट से बहुत बहुत बार ऐसा होता है कि कोई लेना देना ही नहीं है। कभी कभार सेंसेक्स और निफ्टी ऊपर जाता है लेकिन पेनी स्टॉक्स नीचे की तरफ, कभी कभार सेंसेक्स और निफ्टी नीचे आता है लेकिन पेनी स्टॉक्स अपर सर्किट तरफ। तो इस तरह से चलता है दोस्तों पेनी स्टॉक्स, आपको ध्यान रखना है। और वीडियो यहीं वाइंड अप करते हैं। हमारी जानकारी आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक करना, अपने दोस्तों को शेयर करना। मिलते हैं अगले वीडियो में एक और ऐसे ही जानकारी के साथ। हमारी वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।